अमेरिका एक बार फिर चाँद पर पहुँच गया है। जी हाँ, लगभग 50 साल बाद एक अमेरिकी अंतरिक्ष यान एक बार फिर से चाँद की सतह पर उतर चुका है। 1972 में आखिरी अपोलो मिशन के बाद अमेरिका में बना कोई अंतरिक्ष यान अब जाकर चंद्रमा की सतह पर उतरा है। चाँद पर उतरने वाले इस अंतरिक्ष यान का नाम ओडिसियस या ऑडी है। ये छह पैरों वाला एक रोबोट लैंडर है जो भारतीय समय के मुताबिक शुक्रवार सुबह साढ़े चार बजे चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के पास मालापर्टे नाम के क्रेटर में उतरा। चाँद का दक्षिणी ध्रुव वही हिस्सा है जिसके करीब भारत के चंद्रयान तीन का विक्रम लैंडर उतरा था। लैंडिंग के बाद सिग्नल की पुष्टि मिलते ही मिशन के डायरेक्टर डॉक्टर टिम क्रेन ने कहा, ह्यूस्टन, ओडिसियस को अपना नया घर मिल गया है। मुझे पता है कि यह एक मुश्किल था, लेकिन हम सतह पर हैं। हम ट्रांसमिट कर रहे हैं। चाँद पर आपका स्वागत है। नासा के प्रशासक बिल नेल्सन ने एक वीडियो संदेश के जरिए बधाई दी। उन्होंने कहा कि हमने चंद्रमा पा लिया। आधी सदी के बाद अमेरिका वापस चाँद पर पहुँच गया है। ये पूरा मिशन एक प्राइवेट कंपनी का है। इस लैंडर के साथ भेजे गए नासा के पेलोड चंद्रमा की सतह के साथ अंतरिक्ष मौसम, रेडियो खगोल विज्ञान और भविष्य के लैंडरों के लिए चंद्रमा का डेटा इकट्ठा करेंगे। नासा का लक्ष्य है कि एक बार फिर इंसानों को चंद्रमा पर भेजा जाए। इस लिहाज से यह मिशन काफ़ी महत्वपूर्ण है। हालाँकि ओडिसियस से एक महीने पहले एक अन्य प्राइवेट कंपनी का मिशन फेल हो गया था।